Hello students, welcome back to computer science exam crack channel. तो आज मैं आपके लिए इस वीडियो में बहुत छोटा सा टॉपिक और इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आई हूँ जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा। जैसा कि आप जानते हैं बच्चों, हम switching के बारे में डिस्कस कर रहे थे। हमने circuit switching को, message switching को और packet switching को डिटेल में डिस्कस कर लिया है। आज हम जो डिस्कस करेंगे इस वीडियो में वो हम packet switching की टाइप्स हैं दो, उनके बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे, क्योंकि बच्चों एग्जाम में क्वेश्चंस यहाँ से भी पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। packet switching, जो बच्चा पहली बार इस वीडियो को देख रहा है और चैनल पर फर्स्ट टाइम आया है, यानी कि रेगुलर मेरा स्टूडेंट नहीं है, तो वो प्लीज़ प्रीवियस वीडियोस को चेक करे, जिससे कि उसको packet switching और डिफरेंट switching टेक्निक के बारे में आइडिया हो जाए, तभी ये इस वीडियो को चेक करे। ठीक है, तो बच्चों packet switching के अंदर हमारे पास दो टेक्निक है, Datagram switching और वर्चुअल सर्किट। तो एक क्वेश्चन बच्चों यहाँ से बन जाता है आपका। एग्जाम अगर आसान आता है बच्चों, मैं बार बार आपको ये भी बताती हूँ कि एग्जाम इजी आएगा तो किस टाइप के क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जाएंगे और थोड़ा सा टफ आएगा तो किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मेरी आप यही एक कोशिश रहती है और हर वीडियो में रहती है। मैं आपको साथ के साथ बताती हूँ ये क्वेश्चन रेज होगा आसान आया, ये क्वेश्चन रेज होगा टफ आया। तो बच्चों आपको ये क्वेश्चन जो साथ के साथ मैं बता रही हूँ उनको भी नोट डाउन करते जाएं। तो अब बच्चों हम बात करेंगे सबसे पहले Datagram switching की। डेटाग्राम स्विच में क्या होता है, जैसे मैंने आपको packet switching में जो डायग्राम बनाया था बच्चों, वो हमारा क्या था, वो Datagram switching का था, जिसमें हमने क्या किया था, पैकेट्स में मैसेज को डिवाइड कर लिया था और हर एक पैकेट जो है डिफरेंट रूट से जा रहा था, स्कैटर्ड फॉर्म में जा रहा था और डेस्टिनेशन पर उनको हमें रीअसेंबल करना पड़ रहा था। और वहां पर मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि मैंने वहां पर एक टर्म यूज की थी बच्चों कि यहाँ पर आउट ऑफ ऑर्डर जो है पैकेट्स रिसीव होंगे या सेम ऑर्डर होगा। तो बच्चों डेटाग्राम के अंदर आपको out of order packets receive होंगे। कैसे? क्योंकि हर एक पैकेट डिफरेंट डिफरेंट रूट से आ रहा है, क्या पता कौन सा पैकेट जो है रिसीवर एंड पर पहले पहुंच जाए और जो आपका जो फर्स्ट मैसेज है वो आपका लेट पहुंचे, लास्ट मैसेज या बीच के जो मैसेज है वो पहले पहुंच जाए। ठीक है, अगर इस तरीके के मैसेज आएंगे रिसीवर एंड पर तो उसको कुछ नहीं समझ आएगा, तो रिसीवर क्या करेगा, उनको असेंबल करेगा, दोबारा से रीअसेंबलिंग करेगा ए बी सी डी इस सीक्वेंस में, उसके बाद ही वो उसको रीड करेगा। ठीक है, तो डेटाग्राम के अंदर बच्चों क्या है, कनेक्शन लेस है, इनिशियली कोई कनेक्शन एस्टेब्लिश नहीं होता। ठीक है, यहाँ पर आपको सिर्फ एक switching नोड के पास आपका पैकेट जाएगा और वो पैकेट क्या है, थोड़े से टाइम के लिए स्टोर करके वो switching नोड आगे जो उसका इमीडिएट कनेक्टेड नोड होगा उसको वो फॉरवर्ड कर देगा। ठीक है, यहाँ पर सेकंड पॉइंट क्या है बच्चों, नो रिजर्वेशन। तो क्वेश्चन अगर टफ आएगा, क्वेश्चन पेपर अगर टफ आएगा तो बच्चों यहाँ पर डिस्कस हो सकता है इस पॉइंट पे और इस पॉइंट पे।
ठीक है। तो यहाँ पर कोई रिजर्वेशन नहीं होती है रिसोर्सेज की डेटाग्राम के अंदर। क्यों? क्योंकि आपको कोई पाथ एस्टेब्लिश नहीं करना, आपको उसी टाइम पर ऑन द स्पॉट आपको डिसीजन लेना है कि किस नोड के पास उसको पैकेट जो है भेजना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर सी यू, सीपीयू का कोई प्रायर कोई इंफॉर्मेशन नहीं देते हो, बैंडविड्थ कितनी यूज होगी उसका कोई रिजर्वेशन आप नहीं करते हो। जबकि हम बच्चों circuit switching के अंदर एक प्योर जो हमारी बैंडविड्थ होती है हम उसको एक डेडिकेट पाथ में यूज करते हैं, सिर्फ दो ही डिवाइसेस उसको यूज करते हैं, तो बैंडविड्थ जो है circuit switching में सबसे ज्यादा वेस्ट होती है। यहाँ पर आपकी कोई रिजर्वेशन नहीं है, जब जरूरत पड़ेगी तब आप उसका यूज कर लोगे और जैसे ही आपकी जरूरत कंप्लीट हो जाएगी आप उसको रिलीज कर देंगे उन रिसोर्सेज को, ठीक है। आउट ऑफ ऑर्डर, अभी मैंने बताया कि आपने एक मैसेज को, ये मैसेज था, आपने इसको डिवाइड किया ए बी सी डी, ये आपने इसके डिफरेंट डिफरेंट पैकेट्स बना दिए, ठीक है। अगर ये इसी ऑर्डर में रिसीवर तक पहुंचते हैं तो ये तो है बच्चों सेम ऑर्डर, और अगर रिसीवर के पास पहुंचता है, एक बार पहले डी पहुंच गया, फिर बी पहुंच गया, फिर सी पहुंच गया, फिर ए पहुंच गया, इसको बोलते हैं हम आउट ऑफ ऑर्डर। और अगर इस टाइप के पैकेट जो रिसीव होंगे रिसीवर पर तो उसको रीअसेंबली करनी पड़ेगी, और होंगे ही डेटाग्राम के अंदर, तो क्योंकि यहाँ पर हर एक पैकेट अलग-अलग रूट फॉलो करता है, हर एक डिवाइस की अपनी स्पीड होती है, किसी नोड पे स्पीड ज़्यादा मिलेगी, किसी पे कम मिलेगी, तो कोई पैकेट पहले पहुंचेगा, कोई पैकेट जो है बाद में पहुंचेगा, ठीक है। हाई ओवरहेड, यस, यहाँ पर बच्चों हाई ओवरहेड रहता है, कह सकते हो कि टेंशन ज़्यादा है। क्यों टेंशन ज़्यादा है? क्योंकि आपने जब मैसेज को पैकेट्स में डिवाइड किया ना, तो वहां पर आप हर एक पैकेट के साथ सोर्स और डेस्टिनेशन भी ऐड करेंगे। ये भी मैं आपको packet switching में बता चुकी हूँ बच्चों। यहाँ पे आपका सोर्स एड्रेस होगा और ये आपका डेस्टिनेशन एड्रेस होगा, तो ये ओवरहेड ही बढ़ गया है, ठीक है। और हर एक switching नोड के लिए भी ओवरहेड है, वो पहले उस रिसीव करेगा, फिर वो चेक करेगा, फिर अगर उससे रिलेटेड नहीं होगा तो वो आगे उसको फॉरवर्ड कर देगा, ठीक है। हाई पैकेट लॉस, डेफिनेट सी बात है कि कोई आपका चैनल खराब हो जाए तो आपका पैकेट लॉस होगा ही होगा, ठीक है। और यूज्ड इन इंटरनेट, और Datagram switching जो यूज होती है बच्चों, ये कहाँ पर यूज होती है? इंटरनेट पर यूज होती है, जनरली डेटाग्राम ही यूज होती है, ठीक है। अब हम बात करते हैं सेकंड, वर्चुअल circuit switching. अब देखो बच्चों, थोड़ा सा आपको कंफ्यूजन हो गया होगा कि मैडम ने circuit switching के आगे टर्म यूज किया वर्चुअल। वर्चुअल का मतलब क्या होता है? इल्यूजन बच्चों, भ्रम, कि आपको लगेगा कि वहां पर एक डेडिकेटेड पाथ है जो आपके सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक डेटा को पहुंचाएगा, बट ऐसा नहीं है, ठीक है।
वहां पर क्या होगा, वर्चुअली क्या होगा, जब भी डिवाइस को जरूरत पड़ेगी तो वो एक पाथ बना लेंगे, ठीक है, जैसे ही डिवाइस का काम खत्म हो गया तो वो रिलीज हो जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं बच्चों वर्चुअल सर्किट। लेकिन circuit switching के अंदर पहले हम पाथ को एस्टेब्लिश करते हैं, फिर हम डेटा ट्रांसमिट करते हैं, फिर हम डिस्कनेक्शन करते हैं। यहाँ पर हम पहला जो प्रायर जो तैयारी होती है वो हम नहीं करते हैं, ठीक है। अब ये कनेक्शन ओरिएंटेड, डेफिनेट सी बात है, अगर सर्किट है तो वो कनेक्शन ओरिएंटेड ही होगा, ठीक है। और रिजर्वेशन, जब सर्किट बना दिया ना बच्चों आपने, तो वहां पर रिजर्वेशन भी है, बैंडविड्थ भी आपने फिक्स कर दी है, आपने सीपीयू का यूज भी फिक्स कर दिया, आपको पता है कि जो हर एक पैकेट जो है उसी पाथ से होकर ही जाएगा, ठीक है। तो वर्चुअल सर्किट का मतलब यही हुआ ना कि हर एक पैकेट जो एक सेम पाथ को ही फॉलो करेंगे। अगर चार पैकेट भेज रहे हो, चारों के चारों क्या है कि एक ही पाथ को फॉलो करेंगे, ठीक है। तो एक ही पाथ को फॉलो करेंगे तो आपको बैंडविड्थ भी रिजर्व करनी पड़ेगी, सीपीयू का भी यूज होगा, ठीक है। अगला क्या है बच्चों, सेम ऑर्डर। डेफिनेट सी जब सर्किट के थ्रू जाएगा तो ए बी जैसे जैसे सेंडर जो सीक्वेंस फॉलो करेगा उसी सीक्वेंस में आपका रिसीवर रिसीव करता रहेगा, ठीक है। लेस ओवरहेड, यहाँ पर ओवरहेड कम क्यों है, क्योंकि यहाँ पर जो है पैकेट अलग-अलग रूट से नहीं जा रहे हैं, हर एक पैकेट जो है एक ही रूट से जा रहा है, तो आपको हर एक पैकेट के साथ सोर्स और डेस्टिनेशन को ऐड करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। लो पैकेट लॉस, ठीक है, पैकेट लॉस भी नहीं होगा, एक सर्किट है भाई उसके थ्रू ही जितने पैकेट ट्रेवल होंगे वो होंगे, ठीक है। और हो सकता है कि किसी पैकेट जो ट्रांसमिट हो रहा उसी पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन पर, टाइम पर कोई ऐसी मिसहैपनिंग हो जाए, डिस्कनेक्शन हो जाए, या आपकी केबल में कम्युनिकेशन चैनल में कोई प्रॉब्लम आ जाए, तब आपके चांसेस हैं पैकेट लॉस के, अदरवाइज नहीं है, ठीक है। और ये कहाँ पर यूज होता है बच्चों, एक्स पॉइंट टू फाइव और एटीएम। अब आप पूछेंगे madam X point two five और एटीएम क्या है, बच्चों इससे ऑलरेडी मैं एक वीडियो बना चुकी हूँ, ये हाई स्पीड नेटवर्क कनेक्शन है, ठीक है। और ये student X point two five ATM ये आपके हाई स्पीड नेटवर्क होते हैं जो जनरली हम यूज करते हैं। तो आई होप कि packet switching के अंदर भी अगर आपसे इनकी डिटेल्स पूछी जाए कि फर्दर कितनी टाइप है, क्या कौन से के एडवांटेजेस हैं, क्या एडवांटेजेस हैं और क्या डिसएडवांटेजेस, आई होप कि इस डायग्राम से, इस वीडियो से आपका ये भी कंफ्यूजन बच्चों कंप्लीट हो जाएगा, क्लियर हो जाएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और आप इसका रिवीजन कर सकते हैं। तो आज के लिए बच्चों इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए थैंक यू वेरी मच। और लास्ट में मेरी एक आपसे रिक्वेस्ट कि अगर वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक शेयर कमेंट करने में बिल्कुल कंजूसी मत करना। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर ले बच्चों। सब्सक्राइबर और वॉच टाइम दोनों ही इंपॉर्टेंट है मेरे लिए, क्योंकि मैं आप लोगों से कोई पेमेंट नहीं लूंगी, बट यूट्यूब अगर पेमेंट करेगा तो उसमें कोई हर्ज नहीं है, आपका भी नुकसान नहीं है बच्चों और मेरा भी फायदा, क्योंकि मैं आपके लिए यहाँ पर मेहनत कर रही हूँ। तो थैंक यू बच्चों एंड बेस्ट ऑफ लक।